हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरह पढ़ाई कर रहे होंगे। आज के इस लेक्चर में हम लोग class seventh IIT foundation IIT foundation Pearson series से Sound के लेवल टू के क्वेश्चंस थ्योरी के साथ करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। लेवल टू के क्वेश्चन की अगर बात करें, सबसे पहला क्वेश्चन आप पढ़ें अगर आपके पास बुक है तो। द फर्स्ट वन इज़, ये क्या कह रहा है यहाँ पे, मेरे हिसाब से जो एडिशन है उसके हिसाब से पेज नंबर 5.18 में क्वेश्चन नंबर 44 शुरू करता है लेवल टू में, ठीक है ना। इसमें है कि a sound wave makes an angle 30 degree with the reflecting surface. मतलब एक Sound वेव, देखिए कोई भी चीज़ ट्रैवल करता है वो कुछ भी हो, Sound पहले ये समझ जाए Sound क्या है। Sound एक मैकेनिकल वेव है, मतलब इसको ट्रैवल करने के लिए क्या चाहिए होगा, मीडियम चाहिए होगा। पार्टिकल्स जब तक नहीं होंगे मीडियम में तब तक Sound वेव ट्रैवल नहीं कर सकती है। जैसे लाइट वेव को ट्रैवल करने के लिए पार्टिकल की ज़रूरत नहीं है, तो वैक्यूम में लाइट चल सकती है बट Sound वैक्यूम में नहीं चल सकती है। मतलब वैक्यूम में Sound की स्पीड कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। ये तो पहली बात आपको जान लेनी है। और Sound ट्रैवल करेगी, यूँ समझ जाए जैसे बॉल आके टकराती है, ठीक है, ऐसे टकराएगी तो इधर जाएगी, इधर जाएगी। ये इस रिफ्लेक्टिंग सरफेस के साथ जो एंगल बना रहा है वो थर्टी डिग्री एंगल बना रहा है, ये नॉर्मल होगा, इसको बोलते हैं हम लोग इंसिडेंट रे, और ये ऐसे जाएगा, इसको ग्लैंसिंग एंगल बोलते हैं। और ये जो एंगल होगा ये टोटल नब्बे डिग्री है, तो इसको कितना होना पड़ेगा, साठ डिग्री, और ये भी कितना होगा, साठ degree. This is called law of reflection. ये रिफ्लेक्टेड रे है और इसको बोलते हैं नॉर्मल। नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच का एंगल को हम इंसिडेंट एंगल बोलते हैं, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच का एंगल को हम रिफ्लेक्टेड एंगल बोलते हैं। जितना एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है उतना एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है। दैट इज क्वेश्चन में बोला है the angle of reflection is, option है थर्टी डिग्री, बी है साठ डिग्री, सी है नाइन्टी डिग्री और डी है एक सौ बीस डिग्री। तो आपका आंसर क्या होगा बताइए, सिक्सटी डिग्री। अलग बात है कि रिफ्लेक्टिंग सरफेस के साथ कितना एंगल बना रहा है, थर्टी डिग्री, लेकिन नॉर्मल के साथ कितना बना रहा है एंगल ऑफ, मतलब इंसिडेंट रे, उसको बोलते हैं इंसिडेंट एंगल। और जितना इंसिडेंट एंगल होगा, जितना एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा, उतना एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होगा। The angle between incident ray and normal is called angle of incidence, and the angle between normal and reflected ray is called angle of reflection. Okay, angle of incidence is equal to angle of reflection. This is called law of reflection, first law of reflection. Okay, and the second law of reflection says that incident ray, reflected ray and normal at a point of incidence all are in the same plane. Okay, उतार लें।
चलिए इसको कॉपी कर लें। अब क्वेश्चन नंबर 45 पे डिस्कशन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 क्या कह रहा है? 45 में बोल रहा है कि which of the following statements is correct, तो ये आप खुद कर लेंगे, इस पर मैंने डिस्कशन कर रहा। Question number 46, if the depth of the sea is 1.125 kilometre, जो समुद्र की गहराई है वो 1125 मीटर होगा, इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे। The time taken for the reflected sound to reach the sonar, sonar मतलब Sound नेविगेशन एंड रेंजिंग, तो वहाँ से जो सोनार है वो 1125 किलोमीटर, मतलब सॉरी 1125 मीटर गहरी है, कौन? समुंदर गहरा है, तो वहाँ से मतलब वहाँ से Sound जो निकलेगा, सोनार से Sound निकला, वहाँ से Sound फिर टकरा के उसके बेस में जाके फिर वापस उसी में आने में जो टाइम लगेगा, फिर जितना जाएगा उतना वापस आएगा, मतलब 1125 मीटर डिस्टेंस ट्रैवल करके जाना पड़ेगा, फिर उतना वापस आने में उतना डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा। तो टाइम मांगा है, कितना टाइम लगेगा, ठीक है। ऑप्शन में गिवन है और स्पीड गिवन है 1500 मीटर पर सेकेंड। नंबर ए 1 सेकेंड, सेकेंड में आंसर है, है ना। दूसरा बी में है 1.5 सेकेंड, 2 सेकेंड, 2.5 सेकेंड, ये आपका क्वेश्चन है। तो डिस्टेंस कितना ट्रेवल करना पड़ेगा बताइए? डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा 1125 गुना दो, दैट इज 2250 मीटर। स्पीड का फॉर्मूला क्या है? डिस्टेंस बटे टाइम, तो टाइम क्या हो जाएगा? डिस्टेंस बटे स्पीड। डिस्टेंस कितना है बताइए? 2250 बटे स्पीड कितना है? 1500, ये कैंसिल हो जाएगा, पंद्रह छः के डेढ़ सौ, सॉरी हाँ ठीक है, पच्चीस छः के डेढ़ सौ, पच्चीस नवा, तीन दूना छः, तीन तीन नौ, दैट इज़ तीन बटे दो, वन पॉइंट फाइव सेकेंड आंसर होगा। ऐसे भी बात समझ आ रही है, 1500 मीटर के लिए एक सेकेंड, तो आपको निकालना है कितना के लिए, 2250 के लिए, एक बटे पंद्रह सौ गुना बाईस सौ पचास, तो यहाँ से भी आंसर आपका निकल जाएगा यूनिटरी मेथड से। आई थिंक कि आपको बात समझ आई होगी। बस ये काइनेमेटिक्स जैसा है, स्पीड डिस्टेंस टाइम को आपको समझना पड़ेगा और आपको कैसे क्या कितना डिस्टेंस लेना है वो आपको अप्लाई करना आना पड़ेगा, तो आपका क्वेश्चन आराम से बन जाएगा। Okay done. 46, question number 47 पढ़ें।
47 क्या कह रहा है? ये कह रहा है a man is standing not exactly at the centre of two walls. दो वॉल्स है, वो एकदम बीच में कहीं नहीं है, ठीक है। He fires a gun and hears the first echo after 1 second. वो एक गन को फायर करता है, उसके बाद एक सेकेंड के बाद उसको सुनाई पड़ता है, ठीक है, जो Sound निकलती है वो एक सेकंड के बाद सुनाई पड़ती है। And the second echo after 2 second, उसके बाद ऐसे जाके फिर वापस आ रही है, ठीक है। ये कितना second? After 2 second. If the speed of sound is 330 metre पर सेकेंड, ये पूरा एक जो चक्कर कंप्लीट करा इसमें दो दो बार, मतलब दोनों वाल के बीच का डिस्टेंस देखिए, एक बार यहाँ से यहाँ तक, फिर ऐसे करके यहाँ तक, तो दो, ये जितना डिस्टेंस है मान लेते हैं एक्स है, तो ये कितना डिस्टेंस ट्रेवल करा टू एक्स, और टाइम कितना लग रहा है एक सेकेंड और दो सेकेंड, तीन सेकेंड, फ-, दो सेकेंड और तीन सेकेंड, तो डिस्टेंस कितना कवर करा एक्स एक्स टू एक्स, देखिए ना यहाँ से यहाँ तक एक्स, यहाँ से टू एक्स, पूरा देख लीजिए यहाँ पे, तो डिस्टेंस कितना कवर करा टू एक्स। तो स्पीड का फार्मूला डिस्टेंस बाय टाइम, पहले ऑप्शन देख लेते हैं इसमें कितना, और 330 मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है Sound की स्पीड। यहाँ पे, यहाँ पे कितना फर्स्ट एक सेकेंड में और सेकंड इको दो सेकेंड में, ठीक है। और ऑप्शन है आपका वाल के बीच का डिस्टेंस 330 मीटर, ऑप्शन बी है 360 मीटर, ऑप्शन सी है 420 मीटर, ऑप्शन डी है 495 मीटर। तो आप देख रहे हैं कि स्पीड कितनी है बताइए, 330। डिस्टेंस, डिस्टेंस कितना कवर करेगा टू एक्स, टाइम कितना लगा एक सेकेंड पहला वाला, फिर दूसरा दो सेकेंड में दूसरा वाला, तो कितना सेकेंड हो जाएगा 3 सेकेंड्स। तो टू एक्स बराबर तीन सौ तीस गुना तीन, दो एक के दो, दो छः के बारह, दो पाँच छः दस, तो एक्स कितना हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह, पाँच है छः अठारह उन्नीस का नौ हासिल एक चार, चार सौ पंचानवे मीटर। तो आंसर होगा ऑप्शन आपका डी। आई थिंक ये बात आपको समझ आई होगी, नोट डाउन करें। चलिए क्वेश्चन नंबर 47 आपका हो गया। क्वेश्चन नंबर 48 पे डिस्कशन करते हैं। क्वेश्चन नंबर 48 क्या कह रहा है, ये कह रहा है 3 persons P one, P two and P three are different points A, B and C. तीन पर्सन्स हैं पी वन, पी टू और पी थ्री, एक है ए में, एक है बी में और एक है सी में।
टू परसेंट है ना, which among the following can be the minimum distance between P two and P three. P two और पी थ्री के बीच का डिस्टेंस मांगा है मिनिमम, और ये पी वन पी टू के बीच का डिस्टेंस है तीन सौ तीस मीटर। Sound को हियर करना है। Two person पे clap at the same time, P और वन और पी थ्री, पी वन और पी थ्री क्लैप कर रहा है। Three person P one P two and P three are different points A B C. Two person P one and P three clap at the same time. P one भी क्लैप किया, पी थ्री भी क्लैप किया। क्लैप करने से वहाँ से Sound निकलेगी, आवाज़ निकलेगी। Which among the following can be the minimum distance between P two and P three to hear the clap sounds distinctly. तो पी टू को सुनना है, पी वन का भी Sound और पी थ्री का भी Sound, दोनों को जो सुनना है वो अलग-अलग सुनना है। याद रहे, दो अलग-अलग साउंड्स को अलग-अलग सुनने के लिए मिनिमम दोनों Sound के बीच एक बटे दस सेकंड चाहिए, वरना हमारा कान, हमारी जो कान है, ह्यूमन का जो ईयर है, वो उसको सेंस ही नहीं कर पाएगा। The minimum time interval between two sounds must be one over ten seconds. उससे अगर कम होता है, आप समझ जाएँ कि आप Sound को अब सेंस नहीं कर पाएंगे, दो अलग-अलग Sound के जो डिस्टिंक्ट Sound को आप सेंस ही नहीं कर पाएंगे। तो कितना डिस्टेंस होना चाहिए मिनिमम? तीन सौ तीस ये चाहिए आपको, तीन सौ तीस मीटर, तीन सौ चौरासी मीटर, सी तीन सौ तिरसठ मीटर, डी सिक्स हंड्रेड सिक्सटी मीटर। अब यहाँ पे देखिए, इसमें दिया हुआ है तीन सौ तीस मीटर पर सेकंड Sound की स्पीड गिवन है। एक सेकंड में तीन सौ तीस मीटर चलती है, मतलब ए से बी तक जो चलने में लगेगा टाइम वो एक सेकंड लगेगा। ऐसे ही समझ आ रहा है, ए से बी तक तीन सौ तीस मीटर चलना है, तीन सौ तीस मीटर पर सेकंड उसकी स्पीड है, तो ए टू बी जो टाइम लगेगा वो कितना लगेगा, एक सेकंड। ये तो क्लियर है। अब पी थ्री से जो Sound निकलेगी पी टू तक पहुंचने में अलग-अलग सुनने के लिए कम से कम कितना डिस्टेंस होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए। अगर हम बात करें, यहाँ दो बातें हो सकती है जहाँ तक मुझे बात समझ आ रही है कि या तो इससे पहले इसको Sound सुनाई पड़ जाए, यहाँ पे which among the following can be the minimum distance between P two and P three, P two और पी थ्री के बीच का मिनिमम डिस्टेंस चाहिए। तो दो बात हो सकती है, या तो तीन सौ तीस मीटर जो डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है उससे कम डिस्टेंस हो, ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पे एक भी ऑप्शन नहीं है, इसका मतलब जो टाइम लगेगा वो इससे ज़्यादा लगेगा, ऑप्शन के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो जो अब चाहिए C to B according to question, जो टाइम लगेगा वो एक सेकंड प्लस एक बटे दस सेकंड मिनिमम, क्योंकि मिनिमम चाहिए, तो क्या हो जाएगा one plus zero point one that is one point one second. और Sound की स्पीड कितनी है तीन सौ तीस, एक सेकंड में कितना चलती है तीन सौ तीस मीटर, तो वन पॉइंट वन सेकंड में कितना चलेगी तीन सौ तीस गुना वन पॉइंट वन दैट इज़ ग्यारह तैंतीस का तीन तीन तीस तीन तीन सौ तिरसठ मीटर होगा। तो मिनिमम डिस्टेंस बी और सी के बीच इतना होगा, कितना, तीन सौ तिरसठ मीटर, जिससे कि ये पी टू को जो Sound सुनाई पड़ेगा पी वन और पी थ्री का अलग-अलग पड़ेगा। अगर तीन सौ तीस मीटर से कम लेते तो कितना लेते, one minus one by ten second करते, जीरो पॉइंट नाइन सेकेंड करते, बट वैसा ऑप्शन एक भी नहीं है। ओके, उतार लें। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन पे डिस्कशन करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन कह रहा है the frequency of a vibrating body is दस हर्ट्ज। फ्रीक्वेंसी कितना है, दस हर्ट्ज। दस हर्ट्ज का मतलब क्या है, दस ऑसिलेशंस पर सेकंड। एक सेकंड में दस ऑसिलेशंस होंगे, ठीक है, एक ऑसिलेशन कंप्लीट होता है। The time taken by it to complete five vibrations, time चाहिए कितना वाइब्रेशंस, फाइव वाइब्रेशंस। ऑप्शंस गिवन है जीरो पॉइंट फाइव सेकेंड में गिवन है, ऑप्शन बी पाँच सेकेंड, ऑप्शन सी दो सेकेंड, ऑप्शन डी दस सेकेंड। सिंपल सी बात है, एक वाइब्रेशन में मतलब दस ऑसिलेशन में एक सेकंड लग रहा है या दस वाइब्रेशन में एक सेकंड लग रहा है, तो एक ऑसिलेशन में एक बटे दस सेकंड लगेगा। आपको कितना के लिए चाहिए बताइए, फाइव वाइब्रेशंस, तो क्या होगा एक बटे दस गुना फाइव। सब में भी आ रहा है कि दस ऑसिलेशन में अगर एक सेकंड लगेगा तो पाँच ऑसिलेशंस में आधा सेकंड लगेगा, तो कितना हो जाएगा पाँच गुना दस, कितना हो जाएगा half second, that is zero point five second. ठीक है, उतार लें। फोर्टी नाइन ये आपका कंप्लीट हो गया, मतलब ये समझ आना चाहिए आपको, बहुत इजी था, है ना। उतार लें इसको। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी पे डिस्कशन करते हैं। फिफ्टी ये क्या कह रहा है, person hears the sound of the explosion of a bomb after five seconds and another person hears the sound after six seconds. The ratio minimum, uh, minimum and maximum dis-, possible distance between the persons is. पाँच सेकंड के बाद एक सुन रहा है और एक सिक्स सेकंड के बाद, ठीक है ना। अब क्या होगा, the ratio the minimum, uh, minimum और मैक्सिमम स्पीड दिया हुआ तीन सौ तीस मीटर पर सेकेंड, दोनों के बीच का मिनिमम डिस्टेंस और मैक्सिमम डिस्टेंस का रेशियो मांगा है।
क्या होगा। ठीक है, ऑप्शंस गिवन है one is to one, one is to two, one is to eleven, five is to six. तो देखते हैं कि अगर बॉम्ब का एक्सप्लोजन हुआ तो वहाँ से जो Sound निकलेगी वो Sound पहले वाले बंदे को पाँच सेकंड में टकराया, दूसरे को छः सेकंड में, मतलब पाँच सेकंड के बाद सुना एक छः सेकंड में। अगर मान लेते हैं यहाँ बॉम्ब है, यहाँ से Sound निकल रही है, यहाँ पे एक बंदा ए है और एक यहाँ बी, दोनों एक ही तरफ है, तो पाँचवें सेकंड में ये सुन लिया, फिर छठे सेकंड में ये सुन लिया, मतलब इस दोनों के बीच का जो टाइम का जो इंटरवल होगा वो क्या होगा, एक सेकंड ही तो होगा। तो ये मिनिमम, अ, होगा, यहाँ पे जो हमारा मिलेगा वो क्या मिलेगा, मिनिमम वाला। और मैक्सिमम में कैसे होगा, यहाँ पे बॉम्ब एक्सप्लोजन हो रहा है, इधर ए है और इधर बी है, ए को सुनने में कितना लगा पाँच सेकंड, इसको कितना लगा छः सेकंड, तो यहाँ से यहाँ तक कितना होगा ग्यारह सेकंड की बात होगी। और हमको क्या चाहिए दोनों के बीच का, अब बताइए यहाँ पे Sound की जो स्पीड है वो एक सेकंड में कितना चल रही है, तीन सौ तीस मीटर, यहाँ एक सेकंड में कितना तीन सौ तीस मीटर, मतलब ये जो डिस्टेंस है वो कितना है तीन सौ तीस मीटर। बट यहाँ तो पाँच और छः ग्यारह सेकंड की बात हो रही है ना, कितना सेकंड, ग्यारह सेकंड, तो ग्यारह सेकंड गुना तीन सौ तीस, दैट इज़ एक सेकंड में तीन सौ तीस मीटर, तो ग्यारह सेकंड में ग्यारह गुना तीन सौ तीस, ग्यारह ते तो जो भी आएगा ग्यारह गुना, इसको रहने दीजिए ऐसे ही इतना मीटर, तो यही ना चाहिए। ये कितना हो जाएगा आपका मिनिमम होगा तीन सौ तीस और बटे ग्यारह गुना तीन सौ तीस, ये होगा आपका आंसर वन इज़ टू एलेवन। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा, one is to eleven. I think आपको बात समझ आई होगी, उतार लें। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी हो गया, अब क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन पे डिस्कशन करते हैं। आशा करता हूँ कि आपको समझ भी आ रहा होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन, आ, ये क्या कह रहा है, फिफ्टी वन ही हमारा हुआ नहीं, फिफ्टी वन कह रहा है a person hears the sound of explosion of a bomb after five seconds. एक बॉम्ब है जिससे Sound निकलती है, उससे पाँच सेकंड के बाद वो आवाज़ सुनाई पड़ी। If the velocity of sound in air is तीन सौ तीस मीटर पर सेकंड, तीन सौ तीस मीटर पर सेकंड पे Sound ट्रेवल कर रही है। The distance between the bomb and the person is one kilometre, option B one point six five kilometre, option C two point three five kilometre, option D 330 किलोमीटर्स। तो देखते हैं, सिंपल सी बात है, 5 सेकंड के बाद अगर सुनाई पड़ा, एक सेकंड में कितना चला, 330 मीटर। स्पीड का फार्मूला डिस्टेंस बटे टाइम, इससे भी निकाल सकते हैं, डिस्टेंस बराबर स्पीड इंटू टाइम, वही बात है। 5 सेकंड में कितना चलेगा, 330 गुना 5, यहाँ पे भी वही पुट करते, कितना होता है, पाँच या पंद्रह, एक पाँच सोलह, सोलह सौ पचास metre, that is 1.65 kilometre, हज़ार से डिवाइड कर दिए, तो आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन बी। बता रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 51 आपको समझ आया होगा, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। क्वेश्चन नंबर 52, 52 क्या कह रहा है, ये कह रहा है if a vibrating body produces 20 vibrations, 20 vibrations in 10 seconds, the frequency is, frequency क्या होगा, फ्रीक्वेंसी एक सेकंड में जितने वाइब्रेशंस होते हैं, सिंपल सी बात है। Option A 1, option B 2 hertz मतलब पर second, option C 0.5 hertz, option T D 20 hertz. तो क्या होगा बताइए, 20 वाइब्रेशंस में 10 सेकंड्स लग रहे हैं, तो एक वाइब्रेशन में कितना लगेगा, दस बटे बीस, that is 0.5 second, sorry 0.5, आ, एक सॉरी मैंने कुछ गलत किया, 10 सेकंड में, एक सेकंड में जितने वाइब्रेशंस होंगे, मैंने गलत किया, तो 10 सेकंड में 20 वाइब्रेशंस, तो एक सेकंड में कितना हो जाएगा, बीस बटे दस, that is 2, क्या हो गया, 2 वाइब्रेशंस पर सेकंड, इसी को हम लोग बोलते हैं 2 हर्ट्ज। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन बी। आई थिंक आपको बात समझ आई होगी, उतार लें। चलिए क्वेश्चन नंबर 53 पे हम लोग डिस्कशन करते हैं। 53 ये कह रहा है 3 persons P one P two P three, इस तरह का क्वेश्चन हमने करा एक, P one P two P three, तीन पोजीशंस में ए बी और सी में, और ये पूरा डिस्टेंस कितना है, 660 metre. P one and P two clap at the same time, P one और पी टू ये दोनों क्लैप करता है। For P three to hear two distinct claps the minimum distance between P one P two should be, P one और पी टू के बीच का डिस्टेंस कितना होना चाहिए मिनिमम। ए दिया हुआ 33, ऑप्शन बी 330, ऑप्शन सी 363, ऑप्शन डी 660। ये मीटर सी होगा ऑब्वियसली। अब इसमें ये समझिए कि P1 से P3 तक, और ऑप्शन इसमें गया 330 मीटर पर सेकेंड इसका स्पीड दिया हुआ है, तो 660, अ, तक यहाँ P1 से अगर क्लैप होगा, P3 को सुनना है, सुनना है इनको, तो यहाँ से यहाँ तक जो Sound ट्रेवल करने में जो टाइम लगेगा कितना लगेगा, 2 सेकेंड। बट P1 और P2 के बीच कितना डिस्टेंस होना चाहिए, इतना डिस्टेंस होना चाहिए जिससे टाइम का जो इंटरवल है दोनों में एक सेकंड का एटलीस्ट होना चाहिए। तो P1 और P2 के बीच इतना डिस्टेंस होना चाहिए जिससे यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक जो Sound ट्रेवल करे वो लगभग, सॉरी, कम से कम 1/10 सेकंड से ज़्यादा टाइम लगे। That means कि मिनिमम 1/10 सेकंड होना चाहिए, मिनिमम 1/10 सेकंड्स। तो जो मिनिमम डिस्टेंस रिक्वायर्ड है वो कितना होगा, 1/10 सेकंड गुना कितना स्पीड है, 330 मीटर। एक सेकंड में कितना चलता है, 330 मीटर, तो 1/10 सेकंड में कितना चलेगा, 330 गुना 1/10, वही तो किया हमने, कितना 33 मीटर एटलीस्ट डिस्टेंस अगर हो P1 और P2 के बीच, तो उसको मिनिमम 1/10 सेकंड लगेगा यहाँ से यहाँ तक जाने में। उससे ज़्यादा भी होने से Sound को हियर कर सकता है कौन, P3। लेकिन 33 मीटर अगर डिस्टेंस होगा तो 1/10 सेकंड के बाद P3 में, मतलब 1/10 सेकंड पहले P2 का Sound चला जाएगा, फिर P1 का Sound 1/10 सेकंड के बाद, मतलब 2 सेकंड में लगेगा। तो एक दो सेकंड में यहाँ ये वाला क्लैप का Sound P3 को सुनाई पड़ेगा और 1.9 सेकंड में P2 का Sound P3 को सुनाई पड़ेगा। P2 का Sound P3 को पहले सुनाई पड़ेगा, लेकिन कम से कम दोनों के बीच 0.1 सेकंड का डिफरेंस होना चाहिए, 1/10 सेकंड का, तभी P3 उस दोनों Sound को डिस्टिंग्विश कर पाएगा। तो ऑप्शन क्या होगा हमारा, 33 मीटर। आई थिंक समझ आया होगा, उतारें। हाँ, तो 53 आपका शायद हो गया होगा, मिटा दे रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 54 थोड़ा मुझे कम समझ आ रहा है, ये आप देख लीजिएगा आप खुद। 55 देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 55। If the time taken for the reflected sound to reach the sonar is 2 second, तो जाके सोनार से Sound नेविगेशन रेंजिंग क्या करता है, वहाँ से Sound प्रोड्यूस करता है, वहाँ से Sound गया, टकरा के वापस आया, ठीक है। Depth, uh, the depth of the sea, sea का डेप्थ मांगा है और 1500 मीटर पर सेकेंड Sound की स्पीड है सी के वाटर में। ऑप्शन ए है 1500 मीटर डेप्थ ऑफ सी मांगा है, बी 3000 मीटर और टाइम कितना लग रहा है 2 सेकेंड, ऑप्शन सी सात सौ पचास मीटर, ऑप्शन डी पाँच सौ मीटर। तो यहाँ पे डिस्टेंस ट्रेवल की अगर बात करें, जितना जाएगा उतना वापस आएगा। मान लेते हैं कि यहाँ से यहाँ सोनार है और ये डेप्थ यहाँ पे ये बेस है, किसका, बेस ऑफ सी, ठीक है। यहाँ से साउंड गई, एक्स डिस्टेंस कवर करी, ऊपर आया, फिर क्या एक्स करा, तो एक्स कितना हो गया टू एक्स। तो स्पीड का फॉर्मूला डिस्टेंस बटे टाइम, तो स्पीड कितना है बताइए, स्पीड हो गया आपका पंद्रह सौ मीटर पर सेकेंड, डिस्टेंस कितना टू एक्स, टाइम कितना लग रहा है दो सेकेंड, दो दो कैंसिल, तो एक्स कितना हो जाएगा पंद्रह सौ मीटर। ऐसे भी बात समझ आ रही है। ये एक सेकंड में कितना चला पंद्रह सौ मीटर, क्योंकि टोटल टाइम दो सेकंड लग रहा है, तो जाने में सिर्फ आने में कितना लगेगा एक सेकंड, या जाने में कितना लगेगा एक सेकंड, वही तो उसकी क्या होगी हाइट होगी या डेप्थ होगी ना, जो कितना मीटर है फिफ्टीन हंड्रेड मीटर। आई थिंक आपको बात समझ आई होगी, उतार लें। चलिए फिफ्टी सिक्स ये है which of the following statement is correct, ये खुद करें आप। जो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है तो पिच हाई होती है, वुमेन की पिच ज़्यादा होती है, मैन का पिच जो होता है वो कम होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन ये कह रहा है the direction of incident sound wave, जो इंसिडेंट रे है makes an angle thirty with the normal, normal से कितना एंगल बना रहा है thirty degree. The reflecting sound wave makes an angle of, जो रिफ्लेक्टिंग जो मतलब ये इंसिडेंट रे है वो एंगल कितना बनाएगा नॉर्मल थर्टी डिग्री, तो रिफ्लेक्टेड रे भी कितना बनाएगा, ये भी कितना बनाएगा थर्टी डिग्री। सिंपल सी बात है। ऑप्शन है सिक्सटी डिग्री, ऑप्शन बी है थर्टी डिग्री, ऑप्शन सी है नब्बे डिग्री, ऑप्शन डी है एक सौ बीस डिग्री। जितना एंगल नॉर्मल से इंसिडेंट रे बनाता है उतना ही एंगल रिफ्लेक्टेड रे भी नॉर्मल से बनाता है, that is thirty degree answer होगा। बहुत ही आसान, उतार लें। तो ये क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन तक जो क्वेश्चंस थे ये सारे एम सी क्यूज़ थे, जिसको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कहते हैं। अब जो क्वेश्चंस हैं वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस नहीं है। तो एक क्वेश्चन और आगे मैं बढ़ाने की कोशिश करता हूँ, इतना उतार लें पहले। अब इसमें ऑप्शंस नहीं होंगे, बस क्वेश्चन है। फिफ्टी एट ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है तो frequency of tuning fork is six hundred hertz. Frequency कितना है छः सौ हर्ट्ज गिवन है, छः सौ ऑसिलेशंस पर सेकंड हो रहा है, ठीक है। What is the number of vibrations made by the tuning fork when the sound produced by tuning fork travelling at एक सौ दस मीटर। अगर एक सौ दस मीटर ट्रैवल करे तो कितना आ, कितने सारे वाइब्रेशन कर यूनिट, ये तीन सौ तीस मीटर पर सेकंड दिया है, नंबर ऑफ वाइब्रेशंस मांगा है।
तो आप जानते हैं स्पीड का फार्मूला होता है distance travelled by time taken, और टी टाइम में एक ऑसिलेशन होगा तो एक में क्या होगा, एक बाई टी, इसी को हम क्या बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी। तो क्या होगा, इसको लिख सकते हैं D into one over T. और एक ऑसिलेशन में जितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है उसको हम वेवलेंथ कहते हैं। तो अगर इसको हम डिस्टेंस ट्रेवल करने की बात करें, यहाँ पे जो डिस्टेंस बाय टाइम लिखें, इस टाइम को टाइम पीरियड अगर माने, यहाँ से यहाँ तक जो टाइम लगेगा उसको टाइम पीरियड करेंगे, कहेंगे, वहाँ जो डिस्टेंस ट्रेवल करेगा उसको हम वेवलेंथ कहेंगे। क्या कहेंगे, इसका लैम्डा सिंबल है, लैम्डा इंटू वन ओवर टी, जिसको हम फ्रीक्वेंसी कहते हैं। तो स्पीड का क्या, स्पीड का फार्मूला हो गया वेवलेंथ इंटू फ्रीक्वेंसी। फिर बता रहा हूँ स्पीड का formula distance over time taken. एक ऑसिलेशन में जितना टाइम लगता है उसको हम टाइम पीरियड कहते हैं, जितना डिस्टेंस कवर करता है उसको हम वेवलेंथ कहते हैं। और टी टाइम में एक एक वाइब्रेशन हुआ तो एक सेकंड में कितना होगा, वन ओवर टी, जिसको फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी कहते हैं, वन ओवर टू फ्रीक्वेंसी। ये सोर्स पे डिपेंड करता है, अगर आप एक बार Sound क्रिएट कर दिए तो उसके बाद उसमें और फ्रीक्वेंसी में नहीं बदलाव होगा। किसमें बदलाव आएगा, वेवलेंथ में और स्पीड में। स्पीड का फार्मूला आपको याद रखना है वेवलेंथ इंटू फ्रीक्वेंसी। तो यहाँ से आपको जो पता चलेगा ये क्या हो जाएगा बताइए, स्पीड है आपका 330 मीटर पर सेकेंड, वेवलेंथ नहीं पता है, और फ्रीक्वेंसी कितनी गिवन है 600। तो ये हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल, ये हो जाएगा तीन ग्यारह तीन बीस, दैट इज़ लैम्डा हो जाएगा ग्यारह बटे बीस मीटर। मतलब एक ऑसिलेशन में ग्यारह बटे बीस मीटर ट्रेवल करता है, मतलब ग्यारह बटे बीस मीटर में एक वाइब्रेशन कंप्लीट हो रहा है। तो एक मीटर में कितना हो जाएगा, एक बटे ग्यारह बटे बीस, दैट इज़ बीस बटे ग्यारह मीटर हो जाएगा। हमको कितना मीटर में चाहिए, एक सौ दस मीटर में, दैट इज़ बीस बटे ग्यारह गुना एक सौ दस, दैट इज़ दो सौ वाइब्रेशंस कंप्लीट होंगे। आई थिंक कि आपको बात समझ आई होगी। तो उतार लें इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 59, अभी के लिए हम लोग लास्ट एक क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम नेक्स्ट पार्ट कर देंगे। अभी उतना कंफर्टेबल और नहीं हो पा रहे क्योंकि अच्छे खासे क्वेश्चंस मैंने कर दिया और थोड़ा इश्यूज है। क्वेश्चन नंबर 59, ये क्या कह रहा है कि Sandeep constructed a simple pendulum to find the value of G at at that place. He observed that the bob of a simple pendulum moves from the mean position to one of the extreme position in 0.5 seconds. ऐसे ये मीन पोजीशन है, ये एक्सट्रीम पोजीशन में जाने में जो टाइम लगा वो 0.5 सेकंड लगा। ये जाएगा, जाके वापस आएगा, फिर ये पीछे जाएगा, फिर वापस आएगा, तब एक ऑसिलेशन कंप्लीट होगा। तो बस यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना लगा 0.5 सेकंड, आने में कितना लगेगा 0.5 सेकंड, फिर पीछे जाने में 0.5 सेकंड, फिर आने में 0.5 सेकंड, टोटल कितना टाइम लगेगा Point five, point five, point five, point five, दो सेकेंड्स। तो टाइम पीरियड मांगा है टी, ये क्या होगा zero point five into four that is two seconds. गया पॉइंट फाइव आया पॉइंट फाइव वन, पीछे गया पॉइंट फाइव फिर आ गया पॉइंट फाइव, कितना one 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 two seconds. Number of oscillations the pendulum has undergone in four seconds. दो सेकेंड में एक ऑसिलेशंस हुआ तो फोर सेकेंड में कितने हो जाएंगे, एक बटे दो गुना चार, दो ऑसिलेशंस, दो हो जाएंगे, ठीक है ना। नंबर थ्री, ये क्या मांगा है, फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी क्या होता है, one over time period, that is one over two, zero point five hertz, या यूँ समझ सकते हैं दो सेकंड में एक ऑसिलेशन, तो एक सेकंड में कितना होगा, एक बटे दो, यही तो आया पॉइंट फाइव हर्ट्स। आई थिंक आपको बात समझ आई होगी। तो मैंने अभी तक जो क्वेश्चंस करा लेवल टू के क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर से लेकर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन तक, आगे के लेक्चर में हम और भी जितने सारे बचे हुए हैं उसको कंप्लीट करेंगे। आशा करता हूं कि आप बहुत पसंद कर रहे होंगे। अगर आप पसंद करते हैं तो शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको कैसा फील हो रहा है और कैसा लग रहा है, और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। ओके, अभी के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त। Thank you very much, bye bye, अल्लाह हाफिज़।